नमस्ते दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ बहुत अच्छा अच्छा tips and tricks जो कि आपको किचन में बहुत काम आएगा और आप इसको एक बार देख लोगे ना तो बिल्कुल आपका काम आसान हो जाएगा और बहुत ही आपको फ़ायदा होगा। तो चलिए पहला टिप्स देखते हैं। उसके लिए मैंने लिया है आलू, जो कि नया आलू है, नया आलू या पुराना आलू, क्योंकि आजकल नया आलू आ चुका है। तो कोई भी आलू लीजिए। आलू को कैसे मतलब क्योंकि आलू जो है ना सभी सब्जी में ये मिक्स हो जाता है और सब लोग आलू खाते ही हैं। आलू कम खाएं ज़्यादा खाएं लेकिन खाते ही हैं। और आलू जो ऐसा चीज़ है ना जो कि कुछ सब्जी नहीं पता चले तो आलू का तो सब्जी बना बनता ही बनता है। और आलू का बहुत सारे चीज़ बनते हैं, भुर्ता बनता है, आलू का सब्जी, आलू का भुजिया, आलू का बहुत सारे चिप्स बनते हैं। तो जैसे ये सब बनाते हो और आलू का सब्जी या चिप्स या भुर्ता कुछ भी बनाते हो तो वो जब आपका स्वाद मीठा मीठा कर दे, जैसे लग रहा है चीनी खा रहे हैं, तो बिल्कुल आपका बेस्ट चला जाता है। तो उसको कैसे ये करेंगे कि जो कि आपको मीठा ना हो, तो आलू जैसे लीजिए पहले तो आप उसको चेक करके लीजिए कि जैसे पैकेट में रहता है तब तो आप चेक नहीं कर सकते हो, लेकिन जब खुला लेते हो, अक्सर तो खुला ही लेते हैं, तो खुला लेते हो तो आलू जो ज़्यादा चिकना है वो जो चिकना रहेगा वो ज़्यादा मीठा रहेगा, और जो फटे फटे रहेंगे, थोड़े से देखेंगे ना स्किन में फटे फटे से रहेंगे तो वो रहेगा जो लगेगा ना कि जैसे स्किन कैसे हम लोग का ठंडा में अच्छा मतलब फटा फटा जैसा लगता है, वो इस बिल्कुल बिल्कुल उसका ऊपर का स्किन देखिए ये जो है ना फटे फटे इस टाइप का रहेगा, तो समझिए कि वो मीठा कम रहेगा और उसका टेस्ट भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जो ज़्यादा बिल्कुल ज़्यादा चिकना रहेगा वो ज़्यादा मीठा रहेगा, तो उसका सब्जी या कुछ भी भुर्ता बनाओ कुछ भी बनाओ तो वो ज़्यादा मीठा कर देता है, तो उतना अच्छा लगता नहीं है। तो आप अगली बार से इस तरह का चेक करके लीजिए, तो आपको जो आलू का सब्जी बना रहे हो, भुजिया बना रहे हो, आलू का भुर्ता बना रहे हो, कुछ भी बना रहे हो, तो वो आपका बेस्ट नहीं जाएगा और टेस्टी बनेगा। तो आप ज़रूर इस टिप्स को चेक कीजिए, मतलब चेक करके लीजिए। आपको ये टिप्स कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और अभी तक मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा और, और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपको अच्छे अच्छे वीडियो और जो उनको शेयर कर रहे हो उनको भी अच्छे अच्छे tips and tricks मिलता रहे। तो चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे टिप्स के तरफ। तो यहाँ पे ले लिया है ब्रश और पेस्ट। तो जैसे कहीं जाते हो ना ट्रेवलिंग के पे या कहीं भी दूर जाते हो तो ब्रश और पेस्ट तो लेके ही जाते हो। तो ब्रश पेस्ट लेके जाते हो, हम लोग पूरे फैमिली जाते हैं तो इकट्ठा करके रख लेते हैं बैग में, जैसे किसी अलग सेपरेट बैग में भी, लेकिन इकट्ठा रखते हैं। तो क्या होता है ना, सबके मुंह का अलग अलग जर्म वगैरह सब में, सभी के ब्रश में मतलब सबका अलग अलग कुछ प्रॉब्लम रहता ही है, नहीं भी प्रॉब्लम हो तो अलग अलग रखना चाहिए। तो अलग अलग कैसे रखेंगे ताकि ब्रश में किसी दूसरे का एक का इन्फेक्शन दूसरे को ना पकड़े, तो उसको कैसे रखेंगे तो उसको आज मैं बताऊंगी, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम बाहर जब जाए ना तब नहीं हो। तो उसके लिए क्या करेंगे, इस तरह का ग्लव्स जो होता है ना वो ग्लव्स लेंगे। तो ये ग्लव्स जो होता है इजली सब कुछ मिलता है, तो आप फेंक देते हो, हेयर कलर करते हो उसमें देता है तो एक्स्ट्रा बचा रहता है, तो इस तरह से बचा के भी रखिए। तो आप क्या कीजिए, हाथ डाल लीजिए, हाथ डालने के बाद ये फैल जाएगा और उसके या तो आप हवा से मतलब मुंह से फूक लीजिए तो वो पूरा खुल जाएगा। और उसके बाद ब्रश को एक एक फिंगर वाला में, जैसे एक एक फिंगर में ब्रश रख लीजिए, और जितना ब्रश, जैसे पांच ब्रश रख रहे हो तो पांचों में रख लीजिए, पेस्ट को अलग रख लीजिए, पेस्ट से तो उतना कोई प्रॉब्लम होता नहीं है, अलग पॉलीथीन में रख लीजिए। और अगर इस तरह से तीन ब्रश है, चार ब्रश है और एक पेस्ट है तो चार ब्रश एक पेस्ट रख लीजिए। लेकिन मेरे, मैं रख रही हूँ दो पेस्ट, क्योंकि अक्सर मैं अलग पेस्ट लेके जाती हूँ और सबका एक पेस्ट रहता है। तो देखिए इस तरह से आप पैक कर लीजिए। और जैसे थोड़ा बड़ा भी हो रहा है तो आप इस तरह से फोल्ड करके और रबर लगा लीजिए। तो देखिए अगर भींगा भी रहा या कोई भी, जैसे सबका किसी का इन्फेक्शन कुछ रहा, सड़ा रहता था, तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दूसरे को होगा। और आप एक साथ कम जगह में आप इसको रख सकते हो। आप जैसे बड़े-बड़े बैग में रखते थे ना, वह स्पेस भी और भारी भी हो जाता था। अब इसको रखिएगा, कोई भी जगह नहीं छेकेगा और भारी भी रहेगा और ईजी भी होगा। तो चलिए अगले टिप्स की तरफ चलते हैं अब। तो यहाँ पे है टिप्स ऐसा जो कि ये है टूथपिक को लेकर के। तो टूथपिक जो है ऐसा चीज़ है ना कि जो कुछ दांत में फंस जाता है उसके लिए निकालने के लिए, या जैसे आप कुछ खाते हो, कुछ खा, खाने के लिए भी आप टूथपिक का यूज करते हो, फ्रूट खाने के लिए या कुछ स्नैक्स खाने के लिए, बहुत सारे काम आते हैं ये टूथपिक। तो सबके पास टूथपिक रहता ही है। तो टूथपिक को कैसे मतलब अच्छे से सेफ से रखेंगे उसको मैं बताऊंगी। तो पहले क्लीनिंग एक बहुत अच्छा बताती हूँ कि जो आप जैसे रिंग वही पहनते हो ना, तो राइट हैंड में, मैं दायां हाथ में, तो आप आटा गूंथते हो, ऐसे इस तरह से आटा गूंथते हो तो वो अंगूठी के अंदर मतलब उसके अंदर चला जाता है। तो हमेशा टेंशन रहता है, उसको निकलता नहीं है। फिर मान लीजिए कि दूसरा खाना बनाओ तो उसमें भी चला जाएगा। और तो इसको साफ करने के लिए टूथपिक से इस तरह से आप उसको निकाल लीजिए और धो लीजिए नल के सामने, तो बहुत ईजी तरीके से आटा निकल जाता है। उसमें तो टूथपिक काम आता ही आता है। तो चलिए इसको सेफ कैसे रखेंगे टूथपिक को, तभी तो उसको यूज करेंगे। तो इसको आप ऐसे ही नहीं रखिए, इसको जैसे आप बरसात हो, ठंडा मौसम है, तो इसको देखेंगे ना कि आपको दिखेगा नहीं, लेकिन इसमें जर्म आ जाते हैं। तो इसको कैसे जर्म नहीं आए और अच्छा सा रहे, क्योंकि इसको दांत में भी डाल लेते हो, खाने में भी डालते हो, तो जर्म रहेगा तो चला जाएगा और आप बीमार पड़ सकते हो, बच्चे बीमार पड़ सकते हैं। तो इसमें एक दो बूंद कोई भी तेल ले लीजिए, मैं सरसों का तेल ले रही हूँ, आप खाने वाला एक तेल लीजिएगा, ये या बादाम का तेल या नारियल का तेल, कोई भी तेल ले सकते हैं। और थोड़े से तेल एक दो बूंद ले करके आप इसमें लगा लीजिए। सरसों का तेल सभी के पास होता है, तो आप सरसों का ही तेल, ज़्यादा नहीं, एक दो बूंद लेकर के लगा लीजिए और उसको मिक्स करके मतलब सबको लगा लीजिए। उसको तवा गर्म कीजिए, हल्का सा गर्म कीजिएगा और उसके ऊपर रख करके एक मिनट तक या आधा मिनट तक इसको इस तरह से लो फ्लेम पे ही, इसको लाल नहीं करना है, मतलब हल्का सा इसको मॉइस्चर ख़त्म होने तक इस तरह से इसको चला लेना है, यानी भून लेना है इस टाइप से, मतलब इसको भूनना तो नहीं बोलेंगे, इसको थोड़ा सा इस तरह से गर्म कर लेंगे और उसके बाद निकाल लीजिए। और उसके बाद इसको जब तक ठंडा नहीं हो, अगर ठंडा नहीं होगा तो फिर से वो हल्का सा पानी छोड़ देगा और फिर जर्म होने का डर रहेगा। बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाए, फिर उसी मतलब डब्बे में इसको भर करके आ इसको रख देंगे। बिल्कुल आप यूज कीजिए बेफिक्र हो करके, कभी भी कोई जर्म नहीं आएगा, ख़राब भी नहीं होगा। तो चलिए अब अगले टिप्स की तरफ चलते हैं, जो कि बहुत, वो भी बहुत अच्छा है और आपको बहुत ही काम आएगा। और हमेशा ये प्रॉब्लम होता ही है माचिस का डिब्बी के साथ। तो माचिस का डिब्बी तो गैस जलाने में या पूजा वाला में यूज करते हो, हाथ से पानी लग जाता है पूजा के समय तो जलता नहीं है, या ठंडी के मौसम में या बरसात के मौसम में ख़राब मतलब डब्बा हो जाता है, माचिस का डिब्बी खराब हो जाता है तो जलता नहीं। तो इसको कैसे क्या करेंगे, तो देखिए आयरन लेंगे, आयरन को थोड़ा हल्का सा गर्म कर लीजिए और उसके बाद गर्म होने के बाद, ज़्यादा नहीं, हल्का सा गर्म करने के बाद ऑफ कर लीजिए। और उसके बाद या तो कपड़ा आयरन कर रहे हो ना, उसके बाद गर्म रहता है उस समय इसको इस तरह से इस तरह से आप गर्म करते चले जाइए और पूरे बिल्कुल जो पानी वगैरह लगा हुआ हो या मतलब मॉइस्ट हो चुका हो सब ठीक हो जाएगा। और उसके बाद जब जलाओगे ना बिल्कुल अच्छे से ये माचिस जल जाएगा और कोई भी टेंशन नहीं। देखिए जल गया ना, बिल्कुल बहुत अच्छे से जल गया। अब ये भी टिप्स हो गया। अब आगे वाला टिप्स दिखाती हूँ। दीपावली आ रही है और दीपावली जब आ रही है ना तो दिया तो जलाते ही हैं, और दिया जब जलाते हो तो पानी में डाल देते हो और डाल करके उसको निकालते हो, तब भी क्या होता है ना, पानी मतलब तेल बहुत सोखता है। कहता है ना कि तेल सोख रहा है दिया तो आप पानी में डाल दो, जैसे माँ बोलती थी, दादी सब, हम लोग भी जानते, तो पानी में डाल दो उसके बाद डाल के निकाल लो, सुखा लो तो तेल नहीं लगते। तो ऐसा नहीं है, तब भी देखिएगा कि खूब तेल सोखता है। तो इसको कैसे क्या करेंगे जो कि ताकि पहले से इसको कर करके रख देंगे या पहले से सब नॉलेज रहेगा तो आपको दीपावली में दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पे लिया है पानी, कोई बर्तन में पानी ले लीजिए जो कि आप पहले भी करते होंगे, इस तरह के कर लीजिए। और उसके बाद इस जो दिया है उस सबको डाल दीजिए। और ये तो आप पहले ही करते ही थे, तो इस तरह का आप डाल लीजिए। और उसके बाद क्या करेंगे, जो ऐसा चीज़ डालेंगे जो कि आपको मतलब तेल सोखेगा ही नहीं, बहुत ही कम लगेगा और आपको खुशबू भी आएगा। तो यहाँ पर लिया है, कोई भी टेलकम पाउडर ले लीजिए, एक्सपायरी हो नहीं हो एक्सपायरी कोई भी ले लीजिए और थोड़ा सा इस पर डाल दीजिए। और उसके बाद इसको कुछ देर छोड़ दीजिए और उसके बाद इसको निकाल कर यूज करेंगे ना, बिल्कुल तेल आपका जितना तेल आप लगना चाहिए और उससे कम ही लगेगा और बहुत ही खुशबू हल्का सा आएगा। तो ये भी टिप्स बहुत अच्छा है, दीपावली के लिए बहुत अच्छा। आप क्या जानते थे? अगर जानते थे तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको सारे टिप्स अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और कौन सा टिप्स ज़्यादा अच्छा लगा वो भी कमेंट कीजिएगा। और आप किस कोने से, दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं, किस सिटी से देख रहे हैं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए नए टिप्स के साथ। Thanks for watching.